सो गाइज आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास नाइंद का जो चैप्टर वन है नंबर सिस्टम एक्सरसाइज 1.1 आज हम शॉल करेंगे अभी देखते हैं यहां पर आपको पहला पूश्चन जो आपको दिखाई दे रहा है वह कुछ यह है कि मतलब इस जीरो अरशनल नंबर कियो के फॉर्म में लिखना है वेयर पी एंड कीव और इंटीगर एंड कीव नोट इकवल टूट जीरो जो फ्रेंड लो हमारा क्यूँ है वह जीरो नहीं होना चाहिए तो हमारा q0 कैसे नहीं होगा अभी हम इसको भी देखते हैं फिलाल अभी तो यहां पर हमारा पजो solution है उसके अंदर हम आपको बता दें कि हुआ कैसे है आप अगर 0 है और अगर आपको इसको in pyq के form में लिखना है हमें इसको pyq के form में लिखना है so it is equal to 0 upon 1 इसे लिख सकते हैं यहां पर 0 upon 2 भी लिख सकते हैं and इसी तरीके साम इसको आगे भी पहुंचा सकते हैं जितना हमें जाना हो so friends हमारा जो यहां पर आपको दिखाए दिया है यह कुशन नमबर 1 है इसका solution यहां पर नीचे दिया हुआ हुआ है और मैं आपको बता दूं कि यह चीज होती है जो 0 है वह एक rational number है यह कि हम 0 को पी अपान क्यों के फॉर्म में लिख सकते हैं जी अपान वन जी डो अपान टू एंड एसेक्टरा तो friends अभी तो हमारे पहला कुश्चन था अब हम अपने नेक्स्ट कुश्चन करते हैं यहां पर मारा जो नेक्स्ट कुश्चन है वह हमारा है इस वाइंड है कि फाइनडा शिकस रेचनल नंबर बीट्विं ठी एड़ पॉर उस्ट मैंस त्युक्त हैं करना है ठीड़ी एंट फॉर के अंदर विससे जेश्चनल लंबर की अंदर मामूली बात नहीं है तो फिला लिख देखते हैं कि अधर हमें पहले क्या करना है हमें कितना निकालना है हमें तोटली सिक्स रिस्टल नमबर निकालने हैं वहाँ पर दिया हुआ है फ्रेंड्स हमें आपको एक और फार्मूला बताना जा रहा हूं फार्मूला है कुछ इस तरीके से कि वाई माइनस एक्स अपॉन एन प्लस वन चलते हैं यह जो वाई माइनस एक्स अपॉन एन प्लस वन है यह एक फार्मूला है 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 हम इसको इसी फार्मूला के करें गी कि इसको आपने भी तरीके से कर सकते है फिलाल को चलते हैं आलब है यहां पर हमें कितना निकालना तो निकालना है तो ट्रिक दिखा हुआ है शिख रेण नंबर बीटीविं थी एंड पॉर इस तो में 3 & 4 बीच में हमी निकालना है तो टी शिक्षार्षनल नंबर डैनमेटर should be made equal to six plus one मैंने आपको बताया था आपको कि एन प्लस वन तो आपका एन एन इस एक्वल टू इस हो चुका है और शिक्स प्लस वन इस एक्वल टू जाएं इस तो क्लियर हो गया यह कि हमारा जो एन प्लस वन है वह जहीं सिक्स है यहां पर वही फार्मूले यहां पर यूवर् और अश्トली बादिकल दिडिया सीबया औरिपर यहां पर देल पोर त्री इस इक्वल तू ऐसा beats यहां वाह्म से निकालना है थिए और से एंस एक्वल टू टू इनढुलर्विट्टू 7 कैसे आ गया और लिमेटर सेमन कैसे आए यहांतो पिडिया आया है वह यहां साया 6 plus 1 means n plus 1 is equal to 7 तो आपको यहाँ पर यहां जो बता हुए 3 into 7 यह जो है 3 into 7 यह कैसा है तो दोस्तों इसके लिए हम देखेंगे हमारा जो डर्मिनेटर है वो 7 है और उपर का नमबर जो हमार 3 है तो दोस्तों हमें 3 से 7 multiply करना होगा 3 into 7 इस इकल टू 21 और यहां पर अपॉन में 7 है तो इस आलसो इस इकल टू 7 to 21 अपॉन 7 आ चुका है यहां पर इसको गर काटिंगे तो 7 3 जा 21 ही होगा प्लाल में से भी काटना नहीं है अब दर हमारा 21 अपॉन 7 है फागी हम 4 से भी से तरीके से कर देंगे 7 से multiply आपको यह आ जाएगा और उसके बाद यहां पर 6 rational number between 3 and 4 can be found by verifying the numerator between 21 and 28 दोस्तों हमारा बास इतना छोटा सा इस्टिफ है बाके आप लोग दर देखिए हमने इदर 21 यह निकाला है 21 तुम दर से लिख देंगे 21 अपॉन 7 अधर 28 और 21 और 28 के बीच में इतना भी आता है वह हमारा क्या हो जाएगा निकालने है 22 अपॉन 7 जैसे आपको लिखा हुआ है इंतर देख सकते हैं 22 अपॉन 7 जार 23 अपॉन 7 24 25 26 27 तक यहां पर दिया हुआ है एंस्वर तो दोस्तों अगर आपके मेरी अच्छी लगी हो तो पीजिए वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आप में चैनल सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों याँ इसके आगे का जो कुशन होगा पर मैं नेक्स वीडियों में बताऊंगा